मैं तो रस्ते से जा रहा था, पल्स केंडी खा रहा था, मुझे मिक्सी दिखी तो मैं क्या करूँ तो दूस्तों आज का आइडिया का भी धमाकेदार है पल्स केंडी का पूरा जो डिपा है वो हमने ले लिया है और इस मेक्सी को देखकर आपको पूरी तरह से समझ में आ गया होगा कि आज हम क्या करने वाले हैं इन पल्स केंडी को में इस बॉक्स से निगाल दूँगा और इनके रेपर भी आटा दूँगा उसके बाद इस मेक्सी में इन पल्स केंडी की चटनी बनने वाली है तो काफी मज़ेदार ये वीडियो बनने वाला है और जब Pulse Candy खाते-काते इसकी चटनी बनाते हैं तो किस परकार का नजरा रहता है तो अब वीडियो शुरूप कर लेते हैं वीडियो विसेशग्यों की निगरानी में बनाया गया है इस वीडियो में सुरक्षा का पूरा ध्यान रखा गया है आप करेपया इससे गर पर दोषग आने का प्रियासना करें हाँ तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी brand new mixie तयार है जो अभी अभी हमने market से purchase की है billion brand की यह mixie है तो उम्मीद है कि यह video भी आप billion तक जरूर पहुंचाएंगे पल्स केंडी का box तयार है और इस टील के प्लेट भी हमारी तयार है मैं इस box को यहां पे open कर देऊंगा और इन पल्स केंडी इसको निकाल के इनकार रेपर में हटा दूँगा उसके बाद इस mixie की बारी आएगी और इनकी बारी आएगी क्या चटनी बनती है कैसी चटनी बनती है जो खाने में कापी टेश्टी होता है और यह जब वहां पर इसमें ग्राइंड होगा तो किस परकार का ना जारा दिखेगा तो मैं इनको निकाल देता हूं और रेपर हटा देता हूं दर में आए परकार कोई बनती है कर कि आचाई है कर दो क् आचाई, आगाई χांदो कर दो के आचाई आचाई क स Mean यहां पर हमने वायर को जो है इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट कर दिया है और हमारा mixer grinder भी तयार है और ये पल्स गैंडी के सारे रैपर हमने हटा दिये हैं आप देख सकते हैं ये mixer grinder इन पल्स कैंडी की चट्नी बनाने के लिए पूरी तरह से तयार है हमें बिलकुल भी अंदाजार नहीं है कि जब ये पल्स केंडी इस मिक्सर ग्राइडर के अंदर जाएगी और हम इसको ओन कर देंगे तो किस परकार का नजारा रहेगा तो दोस्तों सुरू कर देता है लेगर उससे पहले हमारे चनल को सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो को आप लाइक कर दीजिए आप लाइक करते हैं तो ऐसा ही बैतरीन वीडियो बनाने का हमारा भी मन करता है तो अब मैं इनको डाल देता हूँ और इसको स्टार्ट कर देता हूँ रेडी वन तो थ्री रेडी वन तो थ्री तो या दोस्तों कुछ ही सेकेंड में मुझे लग रहा है कि इस मिक्सर ग्राइडर ने इंपल्स के इंडियों का काम तमाम कर दिए और पूरी तरह से चटनी बना दी इपना दिए मैं आप ढकन हटा देता हूँ देखते हैं अंदर क्या न जा रहा है ओ माई गौड दोस्तों आप देख सकते हैं ओ वाव यार कमाल हो गया यह पाउडर में बदल चुका पूरा का पूरा पल्स केंडी अब ऐसा पाउडर है ओ माई गौड तो दोस्तों काफी इंट्रेस्टिंग रहा यह वीडियो मैं अब इस जो जार है इसको हटा लेता हूँ और यहां पे जो हमारी प्लेट है इसमें आपको डाल के दिखा लेता हूँ और अंदर थोड़ी सी जो अपल्स केंडी बचिए बाकी पूरे पाउडर म अधर वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक जरूर करें अपने दोस्तों के साथ भी सेर करें